Hello trainers welcome to brand new video of Pokemon Unite alright तो काफ़ी दिनों के बाद एक और न्यू वीडियो में आप लोग का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग बेसिकली एक न्यू कॉन्सेप्ट आर्ट के बारे में बात करने वाले हैं। आप लोगों को ये बात तो पता ही है कि मैं पहले कॉन्सेप्ट आर्ट्स के ऊपर वीडियो ज़्यादा बनाता था बट काफ़ी लंबे समय से मैंने कोई भी कॉन्सेप्ट आर्ट के ऊपर वीडियो नहीं बनाया हूँ। बट इस बार हम लोग फिर से एक और नए कॉन्सेप्ट आर्ट के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि मुझे रिसेंटली मिला है एंड काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग भी है। बट वीडियो के मेन टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले आज की वीडियो का फीचर्ड क्वेश्चन देख लेते हैं। सो आज की वीडियो का जो फीचर्ड क्वेश्चन है वो है पीयूष का एंड ये पूछ रहे हैं कि बेस्ट ऑलराउंडर पोकेमोन कौन सा है। वेल करंट सिनेरियो के हिसाब से तो best allrounder Pokemon one and only Zacian ही है। अगर आपने जैशियन गेट कर ली हो तो आप उसको यूज़ कर सकते हो। करंट टाइम का बेस्ट ऑलराउंडर जैशियन है। I hope आपको आपके क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा। अगर आप सभी लोग इसी तरीके से वीडियो में फीचर होना चाहते हैं तो बस आप लोग को hash tag ask T T V eighteen का यूज़ करना है एंड अपना क्वेश्चन पूछ लेना है। नेक्स्ट टाइम आप लोग भी वीडियो में फीचर हो सकते हैं। अब बात करें वीडियो के मेन टॉपिक यानी कि कॉन्सेप्ट आर्ट के बारे में। तो देखो कॉन्सेप्ट आर्ट जो है वो बेसिकली फ़ैन मेड होता है। ये ऑफिशियली नहीं है और ना ही कोई लीक अपडेट है, ये जस्ट एक फ़ैन मेड कॉन्सेप्ट आर्ट है। एंड ये जो कॉन्सेप्ट आर्ट है ये बेसिकली Mewtwo का है। आप लोग देख सकते हैं ये जो कॉन्सेप्ट आर्ट है ये काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लग रहा है। Mewtwo हम लोग को यहाँ पे कॉस्ट्यूम के साथ देखने को मिल रहा है। अब देखो ये चीज़ Pokemon Unite के अंदर पॉसिबल है, बिल्कुल पॉसिबल है, क्योंकि अब Pokemon Unite के अंदर लेजेंडरी पोकेमोन भी हम लोग को एज अ प्लेबल देखने को मिल रहे हैं। रिसेंट का एग्जाम्पल जैशियन ही है। जैशियन एक लेजेंडरी पोकेमोन है एंड वो हम लोग को एज अ प्लेबल देखने को मिल चुका है। So of course in future हम लोग को Mewtwo भी एज अ प्लेबल देखने को मिल सकता है। मतलब मैं बस ये कहना चाहता हूँ कि होने को तो कुछ भी हो सकता है। सो, उस हिसाब से ये कॉन्सेप्ट आर्ट आप लोग को कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना। मे बी अगर इन फ्यूचर हम लोग को Mewtwo एज अ प्लेबल देखने को मिले तो कुछ इसी तरीके की कॉस्ट्यूम भी हम लोग को Mewtwo के साथ देखने को मिले। जिसने भी ये कॉन्सेप्ट आर्ट बनाया है काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग बनाया है एंड मुझे पर्सनली ये कॉन्सेप्ट आर्ट काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है। आप लोगों को कैसा लगा है नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अगर आप लोग को पसंद आए तो इसको लाइक एंड शेयर कर देना। चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।